नमस्कार दोस्तों, मौर्य एक शासक चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। आज आपको कुछ सच्चाई के बारे में बताऊंगा। तो आगे बढ़ने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और आगे शेयर भी कीजिए। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। हम आज आपको बताने वाले हैं कुछ ऐसी सच्चाई कि जो हर कोई नहीं जानता, हर कोई समाज को बता के भ्रम में रखा हुआ है। एक जन का सवाल आया है, यह बोल रहे हैं, मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि किस आधार पर आप जाति का निर्धारण करते हैं। उत्तर यही है कि वेद अथवा पुराण। यही वेद और पुराण हमें क्षत्रिय भी सिद्ध करता है, जो कि निम्न प्रकार है। नंबर एक, आचार्य चाणक्य एक विद्वान ब्राह्मण थे। देखिए दोस्तों, यहाँ पर विद्वान ब्राह्मण थे, नहीं कि जाति वाला। विद्वान का मतलब ही ब्राह्मण होता है, जो ज्ञानी होता है। मतलब आचार्य चाणक्य, इनका असली नाम था विष्णुगुप्त मौर्य। आचार्य चाणक्य एक विद्वान ब्राह्मण थे। ऐसे में नंद वंश से बदला लेने के लिए वे किसी शूद्र को नहीं चुनेंगे जो कि फेल हो जाए। जाहिर सी बात है कि वे क्षत्रिय में सबसे अच्छे गुणवत्ता के क्षत्रिय को चुना और वे क्षत्रिय थे अखंड भारत के निर्माता, महान मौर्य साम्राज्य के संस्थापक। अब देखिए यहाँ भी गड़बड़ी की गई है, मौर्य साम्राज्य के संस्थापक नहीं, अखंड भारत के संस्थापक लिखना चाहिए। चंद्रगुप्त मौर्य और सम्राट अशोक मौर्य ने इस महान राष्ट्र का विस्तार किया। नंबर दो, हजारों साल पुराने भविष्य पुराण में लिखा है कि मौर्यों ने विष्णुगुप्त ब्राह्मण की मदद से नंदवंशी शूद्रों का शासन समाप्त कर पुनः क्षत्रियों की प्रतिष्ठा स्थापित की। बताइए हजारों साल भविष्य पुराण, बताइए भविष्य पुराण किस चीज़ पे लिखा हुआ है, जबकि तब पेपर का निर्माण ही नहीं हुआ था। और नंद वंश, नंद वंश में तो ये भी आते हैं भगवान श्री कृष्ण, तो यहाँ पे लिखा हुआ नंदवंशी शूद्रों, विष्णुगुप्त ब्राह्मण, उनका पूरा नाम नहीं बताया जाता, अंधेरे में रखा जाता। उनका पूरा नाम है विष्णुगुप्त मौर्य उर्फ आचार्य चाणक्य। चलिए नंबर तीन पे, 2000 साल पुराने बौद्ध और जैन ग्रंथ और पुराण जो पंडों ने लिखे, उन सब में मौर्यों को क्षत्रिय लिखा गया।
नंबर चार पे आते हैं। तेरह सौ साल पुराने जैन ग्रंथ कुमारपाल प्रबंध में चित्रांगद मौर्य को रघुवंशी क्षत्रिय लिखा है। अब आते हैं पाँचवें नंबर पे। महापरिनिर्वाण सूत्र में लिखा है कि महात्मा बुद्ध के देहावसान के समय सबसे बाद में पिप्पलीवन के मौर्य आए। उन्होंने भी खुद को शाक्यवंशी गौतम क्षत्रिय बताकर बुद्ध के शरीर के अवशेष मांगे। मित्रों, आप घबराइएगा नहीं, ये शाक्य वंश यानी शाक्य टाइटल कहाँ से पड़ा, हो सकता है किसी ना किसी वीडियो में मैं ये भी बता दूँगा। सब मौर्य ही है। यहाँ तक कि कुछ अराजक तत्वों तत्व लोग मौर्य वंशियों को आपस में लड़ा के मारने के प्लान से इतना फुटमत किए हैं। दुनिया का सबसे शक्तिशाली वंश मौर्य वंश है। इसका निर्माण किया गया था पृथ्वी की सुरक्षा के लिए। सिर्फ जब पृथ्वी का निर्माण हुआ था तभी से मौर्य है। और कुछ बकलोल लोग कहते हैं कि चंद्रगुप्त मौर्य से ही मौर्य शुरुआत हुआ है। अब चलिए, ये तो मौर्यों को पिप्पली वंश से आए हुए मौर्य शाक्य वंशी यहाँ लिखा गया है। ऐसे लोग को भी मैं बताऊंगा कि शाक्य की उत्पत्ति कहाँ से हुई, कुशवाहा की उत्पत्ति कहाँ से हुई, सैनी की उत्पत्ति कहाँ से हुई, सबको मिलेगा जवाब। दरअसल में सब मौर्य की उपजातियाँ हैं, लेकिन यह लोग मानने के लिए तैयार ही नहीं है, जबकि विदेशी लोग इनके अलग अलग नए पूर्वज खड़ा कर दिए हैं, इसीलिए ये लोग असली पूर्वज को मानने के लिए तैयार नहीं। यह लोग बेटे होकर बाप बनना चाहते हैं। नंबर छः पे आते हैं। कुछ पुराण के अनुसार इक्ष्वाकुवंशी मंधाता के अनुज मांधात्री से मौर्य वंश की उत्पत्ति हुई है। देखिए यहाँ भी गड़बड़ है। मौर्य वंश दुनिया का सबसे शक्तिशाली वंश, इसे तरह तरह के किताब लिख के, तरह तरह के ग्रंथ नामक किताब लिख के, धर्म ग्रंथ नामक किताब लिख के बांटा गया है। चलिए नंबर सात में आते हैं। वायु पुराण, विष्णु पुराण, भागवत पुराण, मत्स्य पुराण सब में मौर्य वंश को सूर्यवंशी क्षत्रिय लिखा है। मत्स्य नंबर आठ पे आते हैं। मत्स्य पुराण के अध्याय दो सौ बहत्तर में यह कहा गया है कि दस मौर्य भारत पर शासन करेंगे और जिनकी जगह शुंगों द्वारा ली जाएगी और सद्धन्व इन दस में से पहला मौर्य मौर्य होगा। अब बताइए कितना बकलोली किया गया है इसमें कि मत्स्य पुराण में के अध्याय में लिखा गया है। अरे भाई, जब मौर्य वंश के बाद ये लिखा गया तो सीधी सी बात है लिखी जाएगी। अब क्यों नहीं लिख देते ये लोग कि आगे क्या होने वाला है? जब इतने ही जानकार हैं तो फिर इतने जो ज्योतिषी लोग बताते हैं सब फेल क्यों हो जाता है?
सीधी सी बात है, ये दुनिया के सबसे शक्तिशाली वंश मौर्य वंश को मिटाने में कोई कसर नहीं छोड़े हैं और मिटा रहे हैं, लेकिन मिटा नहीं पाएँगे क्योंकि मौर्य वंश जाग रहा है। चलिए नौ नंबर पे आते हैं। विष्णु पुराण की पुस्तक चार अध्याय चार में यह कहा गया है कि सूर्य वंश में मरु नाम का एक राजा था जो अपनी योग साधना की शक्ति से अभी तक हिमालय में एक कलाप नाम के गाँव में रह रहा होगा और जो भविष्य में क्षत्रिय जाति की सूर्य वंश में पुनर्स्थापना करने वाला होगा, मतलब कोई हजारों वर्ष बाद। बताइए, इतना सब बकलोली किया गया है, इतना अंधविश्वास भरा हुआ है। नंबर दस पे आते हैं। इसी पुराण के एक दूसरे भाग पुस्तक चार अध्याय चौबीस में यह कहा गया है कि नंद वंश की समाप्ति के बाद मौर्यों का पृथ्वी पर अधिकार होगा, क्योंकि कौटिल्य राजगद्दी पर चंद्रगुप्त को बैठाएगा। बताइए, लिखने वाले कितने बकलोल हैं, कितने दुष्ट हैं कि अखंड भारत के संस्थापक का नाम सही से नहीं लिख पाते कि आदर सम्मान से लिखना चाहिए। चक्रवर्ती सम्राट चंद्रगुप्त मौर्य, लेकिन चंद्रगुप्त को बैठाएगा। जब ये लोग अपने पूर्वज का मान सम्मान करना नहीं जानते तो आगे इनका भविष्य क्या होगा। और बताता हूँ आप लोगों को। चलिए ग्यारह नंबर पे आते हैं। महावंश पर लिखी गई एक टीका के अनुसार मोरी नगर के क्षत्रिय राजकुमारों को मौर्य कहा गया। मौर्य ने पूरे भारत और मध्य एशिया तक पर राज किया। दूसरे वंशों के राज्य उनके सामने बहुत छोटे और चंद्रगुप्त के समय सभी जैन और बौद्ध धर्म मौर्यों को शुद्ध सूर्यवंशी क्षत्रिय प्रमाणित करते हैं। चित्तौड़ में मौर्य राजपूतों को पांचवी सदी में सूर्यवंशी ही माना जाता था, किंतु कुछ ब्राह्मणों ने द्वेषवश बौद्ध धर्म ग्रहण करने के कारण इन्हें शूद्र घोषित कर दिया। अब आते हैं तेरह नंबर पे। एक क्षत्रिय ही इतना लंबे एक सौ उनतालीस वर्षों तक शासन कर सकता है। आज तक इतिहास गवाह है कि कोई भी ऐसा सम्राट नहीं हुआ जो कि इतने लंबे समय तक शासन किया हो। अब बताइए, एक सौ उनतालीस वर्ष ही केवल बताया जाता है, जबकि हमने अभी पहले भी बताया कि पृथ्वी का निर्माण जब से हुआ है तभी से मौर्य लोग का नाम चल रहा है। देखिए यहाँ पर गणपति बप्पा मौर्य अर्थात देवों के देव भगवान शिव भी मौर्य है। तो मैं कहे पहले से ही कह रहा हूँ कि शिव मौर्य दोनों अलग अलग नाम है, सच में दोनों एक ही हैं। निष्कर्ष, बिना सिर पैर की बात मत करिए।
जिस पवित्र ग्रंथ वेद और पुराण की बात करते हो उसे पहले जाकर अच्छे से पढ़िए। हिंदू धर्म की इन महान ग्रंथों पर संदेह ज़ाहिर करके पवित्र ग्रंथों का कृपया अपमान न करें। अब बताइए, इनके माता पिता का कोई अपमान करे चल जाएगा। बताइए, अगर कोई थोड़ा सा सवाल जवाब कर ले तो इनके धर्म ग्रंथों का अपमान होता है। ऐसे धर्म धर्म ग्रंथ को मैं कभी नहीं स्वीकारता जो हमारे माता पिता हमारे पूज्य पूर्वजों का अपमान करे, जो कई भागों में विभक्त करे। बताइए, अभी इन लोग से पूछ लिया जाए आज के 200 साल पहले क्या हुआ था, 300 साल पहले क्या हुआ था, ये नहीं बताएँगे। युगों पुरानी बात उभारेंगे, इस ग्रंथ में लिखा हुआ है, जबकि कोई प्रमाण नहीं मिलता कि फलाना ग्रंथ या ढकाना ग्रंथ सही है। साथियों, आप लोग जो है इन लोग के बहकावे में मत आइए। और लोग हमसे प्रमाण मांगते हैं कि जो मैं कहता हूँ वो सत्य है या असत्य है, तो सुनो प्रमाण मांगने वालों, मैं मौर्यवंशी सर्वेश मौर्य यह बताना चाहता हूँ कि जो विकलांग होता है उसको चलाने के लिए बैसाखी लगती है, और जो बातें झूठी रहती हैं, काल्पनिक रहती हैं, उसे सच में बदलने के लिए तरह तरह के किताबों की ज़रूरत पड़ती है, तरह तरह के धर्म ग्रंथों की ज़रूरत पड़ती है। हमारे कहे गए शब्द ना तो विकलांग हैं, ना ही झूठ हैं, ना ही इसे किसी किताब की ज़रूरत है, ना ही किसी ग्रंथ की ज़रूरत है, और ना ही किसी बैसाखी की ज़रूरत है। और हाँ, एक बात और है, सन 1911 में कुछ काल्पनिक टाइटल द्वारा मौर्य वंश को मिटाने का प्रयास किया जा रहा है। उन काल्पनिक टाइटलों को मैं सावधान करता हूँ, संभल जाएं। मौर्य अब जाग रहा है। जरा भी ना समझिए अगर दिखाई उन लोगों ने तो क्या पता कि मौर्य वंश उनका भी नंदवंशियों की तरह दुनिया से सफाया कर देगा। मौर्य वंश को इतने हल्के में मत लो, नहीं तो आगे चल के बहुत पछताओगे। आखिरी बार नहीं, मैं बार बार कहूँगा कि अगर रहना है भारत में तो मौर्य वंश के साथ चलना सीखो। जो भी मौर्य वंश के विरुद्ध जाएगा उसको मार दिया जाएगा। जय श्री चंद्रगुप्त मौर्य, जय अखंड भारत, सत्यमेव जयते, जय जय भारत। दोस्तों, वीडियो आखिरी तक देखने के लिए आप लोग को बहुत बहुत धन्यवाद। जय मौर्य वंश। और हाँ, इसमें जो भी कुछ वेद पुराण शास्त्र जो भी लिखे हुए पे ज़्यादा भरोसा करते हैं, वह जाके पत्थरों पे लिखा हुआ चीज़ पढ़ें, किताबों में नहीं, क्योंकि मौर्य शासन काल में किताब नहीं भोजपत्र हुआ करते थे और पत्थर हुआ करते थे।
अगर कोई कहता है ये पाँच हज़ार साल पुराना ग्रंथ है, कोई कहता है ये एक लाख साल पुराना ग्रंथ है, तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि अगर इतने साल पहले पेपर का निर्माण संभव था, पेपर तैयार हो गया था, तो सम्राट अशोक मौर्य को पत्थर पे लिखवाने की क्या ज़रूरत थी? क्यों इतना मेहनत किए? और ऐसी बहुत बातें हैं। एक कोई कहता है मौर्य शासन एक सौ सैंतीस साल था, कोई कहता है एक सौ उनतालीस साल था, ये सब झूठा है। दरअसल बात यह है कि मौर्य वंश जितना खूंखार था उतना ही विश्वासी था दूसरे के ऊपर। विश्वास के कारण विश्वास के कारण ही मौर्य वंश आज।